यह रहा पहला प्रश्न। निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किसमें पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन व वन्य जीवन की रक्षा के प्रावधान पाए जाते हैं? बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। देखिए इसका सही आंसर देखेंगे तो केवल राज्य के नीति निर्देशक तत्व में और केवल मूल कर्तव्य में, यानी आप बोल सकते हैं ए और बी जो है हमारा सही उत्तर हो जाएगा। संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध जो है कर सकता है, उपबंध कर सकता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 160 में, अनुच्छेद 160 में ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों आप सभी लोग देखिए Bpssc जो इंटर लेवल का Practice set करवाया जा रहा था, आप सभी लोग जो है उसका वीडियो देख नहीं रहे हैं, देखना शुरू कर दीजिए आप सभी लोग। उसका जो है आज शाम तक जो है सेट प्रोवाइड कराया जाएगा। देखिए उसको आप नहीं देखेंगे तो आने वाले से जो है आपको दिक्कत हो सकता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है दूसरे का हमारा जो है ए सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय न्यायाचार यानी प्रोटोकॉल के अनुसार पूर्ववर्ता क्रम निम्न में से सबसे पहले कौन सा है? ऑप्शन नंबर देखिए सी हो जाएगा, अपने राज्य में राज्यपाल, सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है? इसका सही उत्तर देखेंगे तो के एम मुंशी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी राइट होगा। ले आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, प्रधानमंत्रियों को उनके कार्यकाल के साथ जो है सम्मिलित कीजिए। अब देखिए सिंपल प्रश्न है, अगर आपको कार्यकाल प्रधानमंत्री का याद है तो आप कमेंट कीजिएगा। वैसे इसका ऑप्शन आप देख लीजिए अच्छे, अच्छे तरीके से और इसका आंसर आपको कमेंट में जरूर करना है। भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की आयु ऐसे प्राधिकारी द्वारा और ऐसे रीति से अवधारित है, है ना, अवधारित की अवधारित की जाएगी जिसका संसद जो है विधि द्वारा उपबंध करे अंतः स्थापित किया गया, किसके द्वारा? देखिए इसका उत्तर हो जाएगा पंद्रहवां संविधान संशोधन द्वारा, ऑप्शन नंबर जो है हमारा सिक्स का ए सही उत्तर होगा। कौन सा देश जो है आपका छियालीसवें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम था, थीम है? देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो आपका स्पेन जो है सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया गया है? ये कौन से राज्य में किया गया है? तो ये आपका पश्चिम बंगाल में किया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी सही उत्तर होगा। तीस जनवरी दो, तीस जनवरी से लेकर के ग्यारह फरवरी 2023 तक मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम का कौन सा संस्करण जो है आयोजित जो है दोस्तों किया जाएगा?
तो ये आपका हो जाएगा पांचवा संस्करण। क्या होगा? पांचवा संस्करण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे हमारा प्रश्न है, नासा ने 16 नवंबर को अपना मून, मून मिशन लॉन्च किया है, इसका नाम क्या है? जो मून मिशन था इसको लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा, इसका नाम क्या है? तो नासा हो जाएगा आर्टेमिस वन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। किस भारतीय कवि राजनयिक राजनयिक को ब्राजील के साहित्य अकादमी के संबंधित सदस्य के रूप में जो है चुना गया है? सदस्य के रूप में जो है चुना गया है। देखिए इसका सही उत्तर देखेंगे तो अभय कुमार होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है बी सही उत्तर हो जाएगा। किस दिन शिक्षा मंत्रालय ने देश भर के स्कूलों और उच्च शिक्षण संस्थाओं जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा किया है? देखिए जनजातीय गौरव दिवस मनाने का घोषणा किया है तो ये आपका 15 नवंबर जो है सही उत्तर हो जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा। आगे है कि जल शक्ति मंत्रालय यानी first all India annual state minister conference on water का आयोजन कहाँ कर रहा है? ये कहाँ पर कर रहा है? देखिए ये आपका मध्य प्रदेश में कर रहा है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य ने अपने जग मिशन के लिए वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 जीता है? वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड जो है दो हज़ार बाईस जीत, दो हज़ार तेईस जीता है। तो इसका उत्तर देखेंगे तो ये आपका उड़ीसा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ए होगा। दोस्तों मैंने जो है स्पीडी का मास्टर वीडियो अपलोड कर दिया है, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। और देखिए टेलीग्राम पे जो है इसका ग्रुप बना दिया गया है Bihar daroga का। अगर आपको ज्वाइन होना है, सेट लगाना है तो ये रहा व्हाट्सअप नंबर सत्तासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस। आप इस पर जो है Bihar daroga लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको प्रॉपर जानकारी मिल जाएगा। इंडिया मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट 2022 के अनुसार कौन सा राज्य मोबाइल गेमर्स के लिए शीर्ष स्थान के रूप में जो है उभरा है? तो ये कौन सा स्थान है बताइएगा। तो देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नवंबर 2022 में लॉन्च किया गया पुस्तक accidental Tsar the life and lies of Vladimir Putin के लेखक कौन हैं? कौन है लेखक? तो ये हैं एंड्रयू एस वीस। ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। किस भारतीय राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश ने छाता योजना शुरू किया है? देखिए छाता योजना आप देखेंगे तो ये उड़ीसा के द्वारा जो है शुरुआत किया गया है। ऑप्शन नंबर जो है ए सही होगा। कौन सा शहर 2023 में इंडिया इंटरनेशनल सी फूड शो के तेईसवें संस्करण का जो है आयोजन करेगा? उत्तर हो जाएगा कोलकाता होगा। क्या होगा? Kolkata. Option number B. पूर्वोत्तर भारत में पहला माउंटेन वारफेयर ट्रेनिंग सेंटर किसके द्वारा जो है बनाया गया है? ये किसके द्वारा जो है बनाया गया है? तो आईटीबीपी होगा। क्या होगा? आईटीबीपी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए नेक्स्ट हमारा है कि पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो सुरिंदर चावला। क्या होगा? Surinder Chawla option number B सही होगा। हाल ही में पहला सरस आजीविका मेला किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुआ है?
किस राज्य में शुरुआत हुआ है? तो ये आपका जम्मू और कश्मीर में शुरुआत हुआ है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी राइट आंसर होगा। अमोनिया में एन और एच के द्रव्यमान हमेशा डैश अनुपात में होते हैं, यानी किस अनुपात में हमेशा होते हैं? तो ये हमेशा देखेंगे तो चौदह अनुपात तीन में होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए अगला हमारा है तेईस नंबर, बोला कि नाइन नाइनटीन एफ में न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या लिखें। तो देखिए संख्या की बात कर लेते हैं तो नौ प्रोटॉन, नौ इलेक्ट्रॉन और दस न्यूट्रॉन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। रोगाणु मुक्त पेयजल बनाने के लिए किस रसायन का उपयोग किया जा सकता है? आंसर हो जाएगा C A O C A O C L two हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। कार्बन तिथि निर्धारण में कार्बन का कौन सा समस्थानिक प्रमुख होता है या फिर होते हैं? कौन सा समस्थानिक प्रमुख होते हैं या फिर होते हैं? तो केवल सी सिक्स सी फोर्टीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ए होगा। निम्न में से कौन सा घोल बिजली का चालक नहीं है? तो यह हो जाएगा ग्लूकोज घोल नहीं है, बाकी सोडियम हाइड्रोक्साइड घोल है, एसिटिक एसिड घोल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड घोल इसमें आपका शामिल है। मधुमक्खी के द्वारा काटे जाने पर इनमें से कौन सी चीज़ चीज़ जो है आपको राहत देने के लिए उपयोग की जाती है? बताइए क्या होगा इसका उत्तर? तो ये आपका बेकिंग सोडा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि पसीना रोधी पदार्थों में सामान्यतः निम्नलिखित में से क्या होता है? तो क्या होता है इनमें से आप देखेंगे तो आपका कैल्शियम यौगिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे अट्ठाईस का तो सी सही होगा। एक जूल डैश के बराबर है। देखिए एक जूल की बात करते हैं तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा वन एम वन एन गुणे वन एम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। गति का द्वितीय समीकरण कौन सा है? देखिए गति का द्वितीय समीकरण आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहा जाता है? देखिए थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको हम जो है दाब कहते हैं। क्या कहते हैं? दाब। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्रायोजेनिक डैश को दर्शाता है। देखिए क्रायोजेनिक जो है डैश को दर्शाता है तो इसका उत्तर देखेंगे तो कम तापमान को दर्शाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। प्रिज्म के माध्यम से श्वेत प्रकाश के गुजरने पर इसका वर्ण विक्षेपण होता है, विचलन कोण जो है डैश होगा, विचलन कोण जो है डैश होगा। बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर? तैंतीस का उत्तर देखेंगे तो तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती, ऑप्शन नंबर जो है हमारा डी राइट होगा। गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में तब्दील करने के लिए जोड़ते हैं, तब्दील करने के लिए जोड़ते हैं तो श्रेणी में उच्च प्रतिरोध हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे चौंतीस का तो सी सही उत्तर होगा। कीटनाशकों है ना, कीटनाशकों के अत्यधिक इस्तेमाल से होगा क्या? अत्यधिक इस्तेमाल से क्या होगा? देखिए जल प्रदूषण होता है, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही होगा। नॉन नी संरक्षण उत्पन्न होता है, तो ये उत्पन्न होता है फ्लोराइड के प्रदूषण द्वारा होता है। Option number D right answer होगा। निम्नलिखित में से कौन जल जो है प्रदूषक नहीं है? इनमें से कौन सा हमारा जो है जल प्रदूषक नहीं है? तो इसमें आप देखेंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड आपका नहीं है, बाकी जस्ता है, निकेल है और तांबा भी इसमें आपका शामिल है। भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ पर है? तो ये आपको नई दिल्ली में देखने को मिलता है। कहाँ पर? नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अर्थशास्त्रियों के निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग ने बाजार अर्थव्यवस्था का प्रबल समर्थन किया था? प्रबल समर्थन किया था तो यह हो जाएगा Adam Smith, Ricardo, J K Galbraith. Option number देखेंगे तो डी राइट आंसर होगा। भारतीय रुपये को मार्च दो उन्नीस सौ चौरानवे से निम्नलिखित में से किस खाते में परिवर्तनीय बनाया गया है? किस खाते में जो है परिवर्तनीय बनाया गया है? आंसर देखेंगे तो चालू खाता होगा। क्या होगा? चालू खाता, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से कौन जो है अवसादी चट्टान का एक उदाहरण है? अवसादी चट्टान का एक एग्जाम्पल पूछ रहा है। देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो हमारा जो है लिग्नाइट कोयला होगा। क्या होगा? लिग्नाइट कोयला, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन से युग में जो है आपका सही सुमिलित नहीं, यानी कौन हमारा इसमें गलत है? अनुसंधान संस्थान और मुख्यालय दिया गया है। देखिए भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण की बात करते हैं तो लखनऊ यही हमारा गलत है। बाकी भारतीय प्राणी वन सर्वेक्षण संस्थान जो है कोलकाता, राष्ट्रीय भूभौतिकीय अनुसंधान संस्थान जो है हैदराबाद में है, राष्ट्रीय मांस अनुसंधान संस्थान देखेंगे जो आपका केंद्र है ये आपको हैदराबाद में देखने को मिलता है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है, बोला कि वाकर कप जो है किस खेल से संबंधित है? देखिए वाकर कप आप देखेंगे तो यह आपका गोल्फ से संबंधित है। ऑप्शन नंबर जो है सी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म आपका सुमेलित नहीं है? देखिए पावर लूम की बात करते हैं तो जेम्स हाई हार ग्रीस ग्रीन्स जो है गलत है। बाकी वाटर फ्रेम जो है आपका रिचर्ड आर्क आर्कराइट सही है। वाष्प इंजन की बात करते हैं तो जेम्स वाट सही है। और सेफ्टी लैंप जो है आपका हम्फ्री डेवी सही दिया गया है। आगे है कि प्राचीन ग्रंथ रसमाला की रचना जो है किसने किया है? देखिए रसमाला की रचना आप सभी लोग अच्छे से याद रखिएगा। सही उत्तर देखेंगे तो आपका सोमेश्वर हो जाएगा answer, option number C right होगा। इनमें से किसे जो है मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है? मिल्कमैन ऑफ इंडिया कहते हैं तो ये कहते हैं वर्गीज कुरियन को, है ना, Verghese Kurien, option number A right होगा। भारत के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में कितनी अनुसूचियां हैं?
कितनी अनुसूचियां हैं तो आप देखेंगे तो हो जाएगा छः, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ढकनी किस राज्य का लोक नृत्य है? वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसा प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलता है। देखिए ढकनी की बात करते हैं तो ये गोवा का लोक नृत्य है, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से लोही किसकी नस्ल है जो सर्वाधिक दूध देती है? देखिए लोही आप देखेंगे तो ये आपका भेड़ का हो जाएगा। किसका है? भेड़ का। नस्ल का एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, तो नस्ल का भी आपको टॉपिक देख करके जाना है। ये आते हैं क्वेश्चन नंबर पचास पे, बोला कि E N I A C का पूरा नाम क्या है? देखिए electronic numerical integrator and calculator है ना, ऑप्शन नंबर देखेंगे पचास का तो ए राइट होगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है? प्रतिबंधित किया गया है। देखिए इसका उत्तर देखेंगे तो अनुच्छेद 122 जो है सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। संविधान संशोधन की प्रक्रिया जिसमें आधे राज्यों की सहमति अनिवार्य है में संबंधित राज्य के कौन सी निकाय जो है भाग लेगा? देखिए इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। इसका ऑप्शन देखेंगे तो एक और दो हमारा सही है, यानी आप देखेंगे तो विधानसभा होगा और विधान परिषद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो बी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे हमारा क्वेश्चन है, संविधान में से किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व जो है नहीं होता है? नहीं होता है। देखिए आकलन समिति का नहीं होता है, बाकी लोक लेखा समिति का होता है, सार्वजनिक उपक्रम समिति का होता है, सरकार की आश्वासन समिति का भी होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है सुमेलित नहीं, यानी कौन हमारा इसमें गलत है? देखिए बिश्केक की बात करते हैं तजाकिस्तान यही गलत है, बाकी अम्मान जो है जॉर्डन सही है, उलन बटोर जो है आपका मंगोलिया सही है और सनाइया जो है यमन सही दिया गया है। निम्नलिखित देशों में कौन सा स्थल जो है अवरुद्ध देश नहीं है? अवरुद्ध देश आपका नहीं है। देखिए लाइबेरिया आपका इसमें नहीं है, बाकी अफगानिस्तान है, लाओस है और लग्जमबर्ग भी इसमें आपका शामिल है। दक्षिणी अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास मैदान कहलाता है क्या? देखिए घास मैदान आप देखेंगे तो ये हो जाएगा पंपास होगा। क्या होगा? Pampas, option number B right होगा। सौर मंडल सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? देखिए सौर मंडल का जो सबसे ठंडा ग्रह देखेंगे तो ये आपका नेपच्यून होगा। क्या होगा? Neptune, option number A right answer होगा। भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है, है ना, एक उदाहरण है बताइएगा। तो देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे अंठावन का, तो अध्यारोपित सीमा का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा जो है अंठावन का ए राइट आंसर होगा। महादेव पहाड़ियां भाग है किसका? देखिए महादेव पहाड़ियां की बात करते हैं तो ये किसका भाग है? तो ये देखेंगे दोस्तों तो आपका सतपुड़ा का भाग है, ऑप्शन नंबर ए होगा। लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? देखिए लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं तो छत्तीस द्वीप हैं। कितने हैं? छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी।
कौन सी श्रेणी, कौन सी श्रेणी जो है यमुना और सोन के मध्य जो है जल द्विभाजक का कार्य करती है? जल द्विभाजक का कार्य करती है। चलिए बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो ये आपका कैमूर होगा। क्या होगा? कैमूर। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। अब यहाँ पे देखिए मिलान करके बताना है। चलिए इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। देखिए प्राकृतिक आपदा दिया गया है, क्वेश्चन नंबर बासठ नंबर है। हाँ बासठ नंबर है, बताइए क्या होगा। देखिए इसका उत्तर देखेंगे आप सभी लोग। तो देखिए भूकंप जो दिया गया है, भूकंप आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदान होगा, सॉरी बाढ़ है ना, बाढ़ आपका उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदान। भूकंप आप देखेंगे तो हिमालय का गिरिपात क्षेत्र हो जाएगा। सूखा जो है आपका हो जाएगा मध्य पूर्वी भाग, और जो चक्रवात दिया गया है झारखंड तथा उत्तरी ओडिशा हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार का वन जो है सर्वाधिक वृहद क्षेत्र में पाया जाता है? सर्वाधिक, तो देखिए उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तिरसठ का, तो सी सही उत्तर हो जाएगा। बोला केरल का कुट्टानाड या फिर कुट्टानाडु प्रसिद्ध है किसके लिए? ये जो आपका प्रसिद्ध है आप देखेंगे तो भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे चौंसठ का, तो बी सही उत्तर हो जाएगा। बताइए, ये सब आपका रीजनिंग मैथ का क्वेश्चन दिया गया है, तो आराम से आप जो है ग्रुप में ज्वाइन होकर सब बना सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद ज़रूरी है। पांच क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला हमारा प्रश्न है बहत्तर नंबर, बोला कि इमिसला दर्रा किस राज्य में अवस्थित है? इमिसला दर्रा, तो यह आपको लद्दाख में देखने को मिलता है। कहाँ पर? लद्दाख में, ऑप्शन नंबर ए। अगला कि मुकुर्थी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मुकुर्थी, यह आपको देखने को मिलता है तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। विभाजन की किस अवस्था में केंद्र, केंद्रक झिल्ली जो है गायब हो जाती है? केंद्रक झिल्ली, इसका उत्तर देखेंगे तो आपका प्रोफेज होगा। क्या होगा? प्रोफेज। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किस कारण जो है बढ़ता है? बताइए कौन से कारण ये बढ़ता है? इसका सही आंसर आप देखेंगे 75 का, तो लेटरल है, लेटरल मेरिस्टेम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे 75 का, तो ए सही उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं सूची ए वन, सूची वन सूची टू को मिलान करके बताना है। चलिए अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए देखिए प्लेग जो दिया गया है दोस्तों ये आपको हो जाएगा जीवाणु होगा। एड्स जो है ये आपको हो जाएगा वायरस यानी विषाणु। गंजापन जो है ये आपका कवक हो जाएगा और मलेरिया जो है आपका प्रोटोजोआ हो जाएगा।
जीन के भीतर अनुक्रम अनुक्रम आधार परिवर्तन कहलाता है क्या? अनुक्रम आधार परिवर्तन क्या कहलाता है? तो ये एक प्रकार से जो है उत्परिवर्तन कहलाता है। ऑप्शन नंबर जो है सतहत्तर का सी सही होगा। बीटी बैंगन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? कौन सा कथन आपका सही दिया गया है? देखिए, यह एक अनुवांशिक रूप से परिवर्तित जो है बैगन है। ऑप्शन नंबर देखेंगे सतहत्तर अड़सठ अठहत्तर का तो हमारा यहाँ पे बी राइट होगा। दोस्तों आप ग्रुप में ज्वाइन होना ना भूलिएगा, वहाँ से आप ज्वाइन होते हैं तो डेली आप सेट लगाएंगे और एक बेहतर तरीके से सेट लगाएंगे। जन्म के बाद पहले कुछ दिनों के दौरान बछड़े को माँ के दूध के माध्यम से कौन सा प्रतिरक्षी प्राप्त होता है? तो आई जी ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए होगा। भारत को किस वर्ष जो है डब्ल्यू एच ओ द्वारा पोलियोग्रस्त देशों की सूची से बाहर कर दिया गया था? बताइए क्या होगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर देखेंगे तो 2012 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। किस हार्मोन के अल्प स्रावण के कारण जो है मूत्र जो है पतला एवं रक्त गाढ़ा हो जाता है? सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वैसोप्रेसिन हार्मोन। क्या होगा? वैसोप्रेसिन हार्मोन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अस्थायी परिवार नियोजन की विधि है तो कॉपर टी। क्या होगा? कॉपर टी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, क्या इसमें सही है? उपयुक्त में से कौन सी विशेषता या फिर विशेषताएं महायान बौद्ध मत की है? देखिए महायान बौद्ध मत की है तो इसके आंसर आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा बुद्ध में देवत्वा देवत्वारोपण और बोधि सत्व पर चलना, मूर्ति उपासना तथा अनुसंधान हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गुप्तचरों के प्रमुख अधिकारी को कहा जाता है क्या? तो उसको क्या कहा गया है? तो देखिए उसको जो है सर्प महामात्य कहा गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे चौरासी का तो सी होगा। प्रारंभिक होमोसेपियंस का उद्भव किस काल में हुआ है? देखिए होमोसेपियंस का उद्भव आप देखेंगे तो उच्च पुरापाषाण काल में हुआ है। ऑप्शन नंबर जो है पचासी का सी सही उत्तर होगा। ऋग्वेद में हिमालय पर्वत के चोटी का उल्लेख किस नाम से किया गया है? बताइएगा कौन से नाम से किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा मुजवंत होगा। क्या होगा? मुजवंत। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। प्रसिद्ध पुस्तक फाउंडेशन ऑफ इंडिया कल्चर के लेखक थे कौन? देखिए लेखक की बात करते हैं Shri Aurobindo. Shri Aurobindo option number B सही होगा। भारत सेवक भारत सेवक समाज की स्थापना किसने किया है? देखिए भारत सेवक समाज की बात करते हैं तो गोपाल कृष्ण गोखले होगा। क्या होगा? Gopal Krishna Gokhale, option number C. वर्ष 1875 के दक्कन के दंगों का तत्कालिक कारण क्या था? देखिए तत्कालिक कारण आप देखेंगे तो महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज दर है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा।
अगला कि शराबबंदी परियोजना वर्ष 1922 किसके नेतृत्व में जो है प्रारंभ हुआ है? किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ है? तो चितरंजन दास हो जाएंगे, है ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए सही उत्तर हो जाएगा। किनका कथन है कि कंपनी एक असंगति है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है? यह किसका कथन है? यह कथन देखेंगे तो लॉर्ड मैकाले का है। किसका है? लॉर्ड मैकाले का, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित कारागारों कारागारों में से किस एक में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी थी? देखिए डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखा है तो अहमदनगर फोर्ट जेल हो जाएगा, option number D right answer होगा। बम्बई, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की स्थापना कब हुआ है? देखिए उच्च न्यायालयों की स्थापना आप देखेंगे तो अठारह सौ बासठ हो जाएगा। क्या होगा? अठारह सौ बासठ। ऑप्शन नंबर आपका ए सही उत्तर होगा। अकबर की इच्छा अनुसार किसके रामायण आ, किसने जो है रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में और सेट में आता है। तो अब्दुल कादिर बदायूनी, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट आंसर हो जाएगा। मराठा सेना में पिंडारी की नियुक्ति सर्वप्रथम किस समय हुआ था या फिर किस समय शुरू हुआ था पिंडारियों का नियुक्ति? तो ये आपका हुआ था बाजीराव प्रथम के समय में। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट उत्तर होगा। मोती महल का निर्माण जो है किसने करवाया है? देखिए मोती महल का निर्माण आप देखेंगे तो शाहजहां के द्वारा करवाया गया है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। बोला कि तोहफा ए अकबर शाही किसकी रचना है? देखिए तोहफा ए अकबर शाही देखेंगे तो ये अब्बास खां शेरवानी का है, अब्बास खां शेरवानी का है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एस्प्रिन है क्या? देखिए एस्प्रिन की बात करते हैं तो ये एक प्रकार से देखा जाए तो ज्वारनाशी है और दर्द निवारक है, है ना। तो ऑप्शन नंबर जो है डी दो और तीन उत्तर हो जाएगा। एजेंट ऑरेंज क्या है? देखिए एजेंट ऑरेंज आप देखेंगे तो संयुक्त राज्य अमेरिका सेना द्वारा वियतनाम युद्ध में प्रयुक्त खरपतवार नाशक रसायन हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर देखेंगे 99 का तो बी राइट उत्तर होगा। किस सभ्यता के शासक फाराओ कहलाते थे? फाराओ कहलाते थे तो इसका उत्तर हो जाएगा मिस्र, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों यहीं पर हमारा जो है सेट समाप्त होता है। अब आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों ने कितना प्रश्न सही किया है। Bihar SSC इंटर लेवल और देखिए हमारा जो है बिहार फोर्थ सीजल का भी हमारा वैकेंसी आने वाला है, तो उसके लिए भी आप तैयार हो जाइए। सेट अधिक से अधिक लगाइए, क्योंकि देखिए बहुत ज़्यादा आप देखेंगे तो gk gs का ही एक तरीके से इंपॉर्टेंट आपका वेटेज अधिक होता है क्वेश्चन सेट का, ठीक है। तो यहाँ से आप अच्छे से रिवीजन भी कर पाएंगे और आने वाले एग्जाम में आप बेहतर स्कोर भी कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।